Bollywood के तमाम अभिनेता और अभिनेत्रियां अक्सर सुर्खियों में रहते हैं। ज़्यादातर ये अपनी फिल्मों के कारण चर्चा में रहते हैं, कभी फिल्मों के हिट होने से तो कभी फ्लॉप हो जाने से। पर कई बार अभिनेता अभिनेत्रियां फिल्मों से इतर कामों के लिए भी चर्चा का केंद्र बन जाते हैं, कभी सकारात्मक तो कभी नकारात्मक। ऐसे ही एक अभिनेता हैं Akshay Kumar. अपनी फिल्मों के लिए अक्सर चर्चा में रहने वाले Akshay कई बार दूसरे कामों के लिए भी सुर्खियां बनते हैं, फिर चाहे वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का इंटरव्यू हो या मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के साथ पौधे लगाना। Akshay Kumar इन दिनों फिर सुर्खियों में हैं, फिल्म की वजह से नहीं, एक विज्ञापन की वजह से। Akshay अपने किए हुए एक विज्ञापन के कारण social media पर खूब ट्रोल हो रहे हैं। इन दिनों Bollywood superstar Akshay Kumar Ajay Devgan और Shahrukh Khan के साथ एक pan masala ब्रांड के विज्ञापन में नजर आ रहे हैं। Pan masala का विज्ञापन करने की वजह से वो social media users के निशाने पर आ गए हैं। विज्ञापन को लेकर उनको काफ़ी ट्रोल किया जा रहा था। उनके fans कई तरह की प्रतिक्रियाएं देने के साथ ही उनसे सवाल भी पूछ रहे थे। लगातार ट्रोलिंग और fans के सवाल उठाने के चलते अब Akshay ने एक social media post के जरिए इस विज्ञापन के लिए माफ़ी मांगी है। फिल्म अभिनेता ने अपने Instagram handle पर एक माफ़ीनामा पोस्ट किया है। Akshay Kumar ने माफ़ीनामे में लिखा, मैं अपने सभी fans और शुभचिंतकों से माफ़ी मांगना चाहता हूं। बीते कुछ दिनों से आपके रिस्पॉन्स ने मुझे झकझोर दिया। मैं तंबाकू का समर्थन नहीं करता। आप सभी ने जिस तरह Vimal इलायची के साथ मुझे मेरे जुड़ाव पर अपनी भावनाएं जाहिर की, मैं उनका सम्मान करता हूं। अभिनेता ने आगे लिखा, मैं पूरी विनम्रता के साथ इससे पीछे हटता हूं। मैंने इस विज्ञापन से मिलने वाली सारी रकम को किसी नेक काम में लगाने का फैसला किया है। कानूनी वजहों से इस विज्ञापन को तय वक्त तक प्रसारित करने का कॉन्ट्रैक्ट है। हालांकि मैं आगे से सावधान रहने का वादा करता हूं। दरअसल ये पूरा विवाद शुरू हुआ pan masala बनाने वाली कंपनी Vimal के उत्पाद Vimal इलायची के विज्ञापन को लेकर। इससे पहले ये विज्ञापन अभिनेता Ajay Devgan किया करते थे। वो लंबे वक्त से इसका प्रचार कर रहे हैं। कुछ समय पूर्व इसके विज्ञापन में Ajay Devgan के साथ ही अभिनेता Shahrukh Khan भी नजर आने लगे और अब इसी कंपनी के विज्ञापन में Akshay Kumar की भी एंट्री हो गई। बताते चलें कि कुछ सामाजिक मुद्दों पर फिल्में बनाने के चलते Akshay Kumar की छवि दर्शकों और इनके प्रशंसकों के बीच सामाजिक अभिनेता की मानी जाती है। इतना ही नहीं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का इंटरव्यू लेने के बाद इनकी छवि की सकारात्मकता और इनकी लोकप्रियता दोनों बढ़ी। ऐसे में pan masala कंपनी के प्रोडक्ट का विज्ञापन करने के चलते Akshay अपने ही प्रशंसकों के निशाने पर आ गए थे।
Akshay खुद भी ऐसे विज्ञापन न करने की बात कहते रहे हैं। उन्होंने अपने कई इंटरव्यू में कहा था कि गुटखा कंपनियाँ उन्हें करोड़ों के ऑफर देती हैं, लेकिन वे उन्हें स्वीकार नहीं करते। Akshay कई मौक़ों पर तंबाकू विज्ञापन को अपने सिद्धांतों के खिलाफ बता चुके हैं, इसलिए उन्हें और ज़्यादा आलोचना का सामना करना पड़ा। इससे इतर कुछ उदाहरण ऐसे भी मिलते हैं जहां अभिनेता अभिनेत्रियों द्वारा कई ऐसे विज्ञापन ठुकरा दिए जाते हैं जो आम आदमी के लिए नुकसानदायक हों या वो स्वयं उससे कनेक्ट ना रखते हों। साउथ के सुपरस्टार अल्लू अर्जुन इसके हालिया उदाहरण हैं। अल्लू अर्जुन ने एक तंबाकू कंपनी के विज्ञापन का ऑफर ठुकरा दिया। इसे लेकर उनकी सोशल मीडिया पर काफ़ी तारीफ हुई थी। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार कंपनी ने अल्लू को करोड़ों रुपए का ऑफर दिया था। अल्लू अपने fans के बीच किसी भी गलत चीज़ को प्रमोट नहीं करना चाहते थे, इसलिए उन्होंने कंपनी के इस ऑफर को ठुकरा दिया। हालांकि ये कोई पहला मौका नहीं है जब किसी विज्ञापन को लेकर विवाद हुआ हो। इसके पहले भी कई विज्ञापनों को लेकर विवाद होते रहे हैं, कभी विज्ञापन के कंटेंट को लेकर तो कभी उसको करने वाले अभिनेता या अभिनेत्री को लेकर। उन्नीस सौ इक्यानवे में शुरू हुए उदारीकरण के बाद देश में विज्ञापनों का चलन तेजी से बढ़ा। उसके बाद से कई बड़ी कंपनियों के विज्ञापनों पर विवाद होते रहे। Dabur, CEAT tyres, Fab India, Tata के ब्रांड तनिष्क, जेजी होजरी और हिंदुस्तान यूनिलीवर जैसी नामचीन हस्तियों के विज्ञापन भी विवादित रहे। कभी अश्लीलता तो कभी सांप्रदायिकता के आरोपों के चलते इन पर विवाद हुआ। विवाद के चलते कई कंपनियों को माफ़ी मांगनी पड़ी और अपना विज्ञापन वापस भी लेना पड़ा। केवल कंपनियां ही नहीं बल्कि कई फिल्म अभिनेता और अभिनेत्रियां भी विज्ञापन विवाद की जद में आ चुके हैं। बिपाशा बासु, आमिर खान, Ranveer Singh और Amitabh Bachchan का भी विवादित विज्ञापन करने के चलते खूब विरोध हो चुका है। खुद Bollywood के महानायक Amitabh Bachchan भी एक pan masala को प्रमोट करते थे। इसे लेकर सोशल मीडिया पर उनकी खूब ट्रोलिंग हुई थी। इसके बाद उन्होंने अपने बर्थडे पर इस एड को छोड़ने का ऐलान किया था। उनकी तरफ से कहा गया था कि जब वो इस ब्रांड से जुड़े थे तब उन्हें इस बात की जानकारी नहीं थी कि यह सरोगेट विज्ञापन के अंतर्गत आता है। विज्ञापन के चलते अमिताभ ने ब्रांड के साथ अपना अनुबंध खत्म कर लिया और प्रमोशन की फीस भी लौटा दी थी।